Hello to all students, Khan learning class के प्लेटफॉर्म पर मैं अजरा खान आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बहुत बढ़िया से होंगे आप सब और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। अगर आप भी टेट और सी टेट एग्जाम में बैठने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होगी, क्योंकि आज इसमें आपको मिलने वाले हैं थर्ड लैंग्वेज संस्कृत के टॉप थर्टी क्वेश्चंस, जो कि एक सैम्पल पेपर है। परीक्षा तिथि तेरह जनवरी 2023 का आप देख सकते हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। और एक इम्पोर्टेंट जानकारी मैं आपको और दे दूं, क्योंकि Admit Card आपके डाउनलोड होने लगे हैं, तो अभी तक वैसे तो आपने कर लिए होंगे, और अगर जिसने अभी तक अपना Admit Card Download नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने उसकी लिंक शेयर की है, आप वहाँ से जाकर भी अपना Admit Card Download कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का पहला प्रश्न है, अधोलिखितं गद्यांशं पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां विकल्पात्मकोत्तरेव समीचीन उत्तरं चुनति। मतलब अधोलिखित गद्यांश को पढ़कर उस पर आधारित जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर आपको इसी में से चुनकर लिखने हैं। देखते हैं, जननी में गरीयसी गुरुतरः स्वमातृभूमि मयोध्यायं प्रति लंकात प्रतिष्ठा मानस्य भगवतो रामचंद्रस्य मुक्ति साकल्येन नात्र उद्यते। किस पर आधारित है ये? जननी में मतलब मातृभूमि पर आधारित पैराग्राफ है। देखते हैं, अपि स्वर्णमयी लंका नामे लक्ष्मण रोचते, मतलब अपनी स्वर्णमयी लंका में लक्ष्मण रोचते, लक्ष्मण अच्छा लगता। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, जननी जन्मभूमि जो है स्वर्गादपि इति जननी जन्मभूमि श्रेष्ठतु भे सम्मानार्हे पूज्ये पूज्ये चेतस्या संक्षेप संक्षेपेणाभिप्राय कस्या विदितं तथ्यमेतद् जन्मदातृत्वात् सतुं सुत संवर्धकात्वच्चे करुणामूर्ति मार्ता, मतलब जो करुणामयी है, सस्वंती नाम जीवन सर्वस्वम तत् एव श्रुति मातृदेवो भवा। तो इस तरह से आपको पैराग्राफ को पूरा पढ़ लेना है। पैराग्राफ को अच्छे से पढ़कर फिर आपको चलना है अपने क्वेश्चन की तरफ। आज की वीडियो का इसका पहला प्रश्न है, माता पृथिव्या मूर्तिस्तु इति कस्य कथनमस्ति? रामस्य, अर्थव अथर्ववेदस्य, रावणस्य या मनुस्मृतिर इत्यस्य। So right answer option number D हो जाएगा कि मनुस्मृतिर इत्यस्य माता पृथ्व्या मूर्तिस्तु इति कथयं मनुस्मृति अस्ति, अर्थात माता पृथ्वी की मूर्ति है, ये कथन मनुस्मृति का है। राम का कथन है, अपि स्वर्णमयी लंका नामे लक्ष्मण रोचते जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, अर्थात जननी और जन्मभूमि दोनों सम्माननीय और पूज्य हैं, ये संक्षेप में अभिप्राय है। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधस्तनेषु केन मातृभूमि स्वतंत्रताया आत्मने बलिदानम कृतम। अधनस्तेषु मतलब केन मातृभूमि, किसकी मातृभूमि? स्वतंत्रताया आत्मने बलिदानम कृतम, जिसने स्वतंत्रता में या स्वतंत्रता के क्षेत्र में अपना योगदान दिया, बलिदान दिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू नाम, सरदार भगत सिंह ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल या Madan Mohan Malviya. Answer option B इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मातृभूमि स्वतंत्रता सरदार भगत सिंह एन आत्मने बलिदानम कृतम, अर्थात मातृभूमि की स्वतंत्रता के लिए सरदार भगत सिंह ने जीवन का बलिदान दे दिया। सो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लंकात प्रतिष्ठमानस्य भगवतो रामचंद्रस्य मुक्ति इत्यत्र भगवतः अस्मिन् पदे का विभक्ति। लंकात प्रतिष्ठमानस्य, लंका के प्रतिष्ठमानस्य भगवतो रामचंद्रस्य मुक्ति इत्यत्र भगवते अस्मिन् पदे का विभक्ति। इस पद में कौन सी विभक्ति है? प्रथमा, षष्ठी, द्वितीया या पंचमी। So right answer option number B षष्ठी विभक्ति है। नेक्स्ट है, अधनस्तेषु केन प्रथम स्वतंत्रता संग्रामे आत्माहुति दत्ता। इनमें से किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में आत्मा मतलब अपनी आहुति दी? मंगल पांडेयन, महर्षि दयानंदेन, ऑप्शन सी अशफाक उल्ला खां महादयन, option D Lala Lajpat Rai. So right answer option A हो जाएगा कि मंगल पांडेय ने अपनी आत्माहुति दी थी, मतलब मंगल पांडे ने अपना आत्म बलिदान कर दिया था। नेक्स्ट है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वयम तुभ्यम बलिरता स्याम इत्यत्र वयम शब्दम कस्मात् प्रतिपादिकतां निष्पन्न, मतलब ये कथन किसने प्रतिपादित किया? अस्मदा, तदा, युष्मदा या किमा। So right answer option A हो जाएगा कि वयम तुभ्यम बलिरता स्याम, यहाँ वयम पद अस्मद प्रतिपादिक से निष्पन्न हुआ। अस्मद शब्द का रूप निम्न प्रकार से चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सात है, उपर्युक्त गद्यांशानुसारेण जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी इति कस्य कथनम। उपर्युक्त गद्यांश अनुसार, मतलब उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार जननी जन्मभूमि, जननी जन्मभूमि जो है स्वर्गादपि गरीयसी इति कस्य कथनम। ऑप्शन ए है लक्ष्मणस्य, ऑप्शन बी विभीषणस्य, ऑप्शन सी महर्षि दयानंदस्य, ऑप्शन डी रामचंद्रस्य। So right answer option number D हो जाएगा उपर्युक्त गद्यानुसारेण जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी इति कथनम रामचंद्रस्य अस्ति। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मातृमाने पुरुषो वेदः, वेद इत्यत्र मातृमान अस्मिन् पदे का प्रत्यय। इसमें मातृमान में कौन सा प्रत्यय है? मतुम प्रत्यय, मानच है, शानच है, कानच है। So right answer option A हो जाएगा मतुम प्रत्यय है। नेक्स्ट है अधोलिखित गद्यांश पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां विकल्पात्मकोत्तरेभ्यः समीचीनाम् उत्तरं चिनुते। वेदा समस्तानां सत्यविद्यानां ग्रंथा सन्ति। वेदों के समस्त समस्त सभी वेदों में सत्य विद्यानाम ग्रंथ सत्य वेदेषु या विद्या सन्ति च ता सर्वाः सार्वभौमिकाः सार्वजनिकाः सार्वदेशिकाः सार्वकालिकाश्च सन्ति। ये सभी उसके भाग हैं। वेदेषु सूत्र रूपेण अखिलस्यापि ज्ञान विज्ञानस्य उल्लेखो वर्तते। तो इस तरह से आपको पूरा इसको पढ़ लेना है, फिर चलना है अपने क्वेश्चन की तरफ। तो इस पैराग्राफ से क्वेश्चन देख लेते हैं। नौ है क्वेश्चन नंबर नौ है आपका, सर्गदो सर्गादौ भगवता परिश्रमेण परमेश्वरेण सामवेदस्य ज्ञानम कस्मै। सर्गदो मतलब सर्गादो भगवता परमेश्वरेण सामवेदस्य ज्ञानम कस्मै दत्तम। अंगीकराय, कृष्णाय, आदित्याय, अंगने। So right answer option C हो जाएगा कि सर्गादो भगवता मतलब सर्ग के आदि में अर्थात सृष्टि के आदि में भगवान परमेश्वर के द्वारा सामवेद का ज्ञान आदित्य को दिया गया। सो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेदस्य को अस्ति उपवेद। ऋग्वेद के कौन सा उपवेद है? धनुर्वेद है, गंधर्व वेद है, आयुर्वेद है या अथर्ववेद है? सो ऑप्शन सी आयुर्वेद इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधोअंकितेषु कतमो वेदांगो नास्ति? काण्व संहिता, धर्मसूत्राणि, निरुक्तम या ज्योतिषम। सो राइट आंसर हो जाएगा इसका काण्व संहिता वेदांगो नास्ति, मतलब अर्थात काण्व संहिता वेदांग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट गोपथ ब्राह्मण ग्रंथस्य संबंधे केन वेदेन सह वर्तते? गोपथ ब्राह्मणेन ग्रंथस्य, ब्राह्मणों के ग्रंथ से संबंध कौन सा वेद सह वर्तते इसके साथ में है? ऋग्वेदेन, यजुर्वेदेन, सामवेदेन या अथर्ववेदेन। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ से संबंध अथर्ववेदेन सह वर्तते, अर्थात गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ का संबंध अथर्ववेद के साथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भर्तहरिणा को ग्रंथो लिखिता। भर्तहरिणा को ग्रंथो लिखिता। ऑप्शन ए सत्यार्थ प्रकाश है, ऑप्शन बी वाक्यपदीयम, ऑप्शन सी शब्दार्थ कौस्तुभम, ऑप्शन डी तत्वार्थ दर्शनम। So right answer option number B हो जाएगा वाक्यपदीयम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा ग्रंथानाम किमुद्देश्यस्य अस्ति? शिक्षक शिक्षा ग्रंथानाम किमुद्देश्यम अस्ति? ऑप्शन ए शास्त्राणाम ज्ञानम, ऑप्शन बी शल्प विद्याया ज्ञानम, ऑप्शन सी महाकाव्यानां ज्ञानम या ऑप्शन डी वर्णानाम ज्ञानम। So right answer option D हो जाएगा कि वर्णों का ज्ञान है। मतलब शिक्षा ग्रंथानाम किम उद्देश्यम अस्ति, शिक्षा का ग्रंथ जो है वो किसका क्या उद्देश्य है उसका, तो उसका शिक्षा ग्रंथों का उद्देश्य वर्णों का ज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिष्टुप छंदसि कति वर्णा सन्ति? त्रिष्टुप छंद में कितने वर्ण हैं? चौबीस, चवालीस, छत्तीस या बत्तीस? राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कि उसमें चवालीस, त्रिष्टुप छंदसी चवालीस, चतुस्थ चत्वारिश वर्णा सन्ति, अर्थात त्रिष्टुप छंद में चवालीस वर्ण है। गायत्री में है चौबीस, अनुष्टुप में है बत्तीस और पंक्ति में है छत्तीस। So right answer option B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम कक्षास्या प्रथम कक्षायाः छात्रा अनेन गतिविधीनां कथम लाभान्विता भविष्यन्ति? प्रथम कक्षा के छात्र गतिविधि करते कथम लाभान्विता भविष्य से क्या लाभ है? ऑप्शन ए है अखिल गत्यात्मक कौशलानां विकास है, मतलब उससे गत्यात्मक कौशलों का विकास होता है। प्रभावयुक्तः संप्रेषण कर्तारे भविष्यन्ति, प्रभावयुक्त संप्रेषण मतलब जो कम्युनिकेशंस होता है वो सही होता है। छात्रान् प्रोत्साहनाम यत्ते समय आगच्छेयु, छात्रों का प्रोत्साहन होता है मतलब उनको मार्गदर्शन मिलता है। परस्परम नवीना नवधारणाम यापनाम, और उन्हें नई नई धारणाओं का उद्बोधन होता है। So right answer option B इसका हो जाएगा कि प्रभावयुता संप्रेषण कर्तारम भविष्यन्ति, भविष्य में वो संप्रेषण अच्छे से कर सकते हैं, अर्थात सम्मेलन प्रक्रिया से प्रथम कक्षा के छात्र प्रभावयुक्त संप्रेषण करता होंगे। नेक्स्ट है, कतमा भाषा अनायासेन अर्जिता भवति? कौन सी भाषा अनायासेन अर्जिता भवति? प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा, विद्यालयस्य भाषा या विदेशी भाषा? सो राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा ए, प्रथम भाषा अनायासेन अर्जिता भवति, मतलब अर्थात प्रथम भाषा मातृभाषा बिना मतलब बिना परिश्रम के आ जाती है। नेक्स्ट है, एकः अध्यापक तीन से नौ वर्षीयाणाम बालानाम, मतलब तीन से नौ वर्ष का बालक, आकलन केन प्रकारेण कुर्यात्, उसका आकलन अध्यापक किस प्रकार करेंगे? तेषां पृथक पृथक समूह निर्माणार्थम, उसे अलग अलग समूह निर्माण कार्य देंगे। ऑप्शन बी, तेभ्य स्तरम गार्डिंग थीम, मतलब तेभ्य स्तरम प्रदानाय, उसे अलग गार्डिंग थीम देंगे एक। तेषां क्षमताम आवश्यकताम रुचि नाम आकला, मतलब उससे कोई आवश्यक कार्य, कोई रुचिकर कार्य करवाएंगे। योग्यता क्रमानुसारम तेषाम अवरोधनम। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि तेषाम क्षमताम, उसकी क्षमता के अनुसार आवश्यक रुचिकर कार्य उसको देंगे और उसका आकलन करेंगे। So option C right answer हो जाएगा कि उनकी क्षमता, आवश्यकता तथा रुचियों का आकलन करके करना चाहिए। नेक्स्ट है, शिक्षार्थिभ्य स्तर तीन मतलब ग्रेड थर्ड महत्वपूर्ण चरणम अस्ति, इसके महत्वपूर्ण चरण है। यतो हि अस्याम अवस्थायां महत्वपूर्णं परिवर्तनं भवति। लेखना शिक्षणांतरम पठन शिक्षणम, मतलब लेखन शिक्षण के अंतर पठन शिक्षणम करवाना या पठन शिक्षणांतरम पठन शिक्षणम, पठन शिक्षणांतरम लेखन शिक्षणम या लेखन शिक्षणांतरम लेखन शिक्षणम। So right answer option B हो जाएगा कि शिक्षार्थी विस्तर तीन महत्वपूर्ण चरणमस्ति अस्यायाम अवस्थाया। तो कैसे होंगे? शिक्षार्थियों के लिए ग्रेड थ्री महत्वपूर्ण चरण है, क्योंकि इस अवस्था में पठन शिक्षणांतरम पठन शिक्षणम महत्वपूर्ण परिवर्तन होता है। सो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षार्थिना यानि कौशलानि याश्च अवधारणाः शिक्षिता प्राप्ताः वा तेषाम् उपयोग करोति न वा एतत् केंद्रितं निरीक्षणं किं भवति। मतलब शिक्षार्थिन यानी शिक्षार्थिना यानी कौशलानि याश्च अवधारणाः शिक्षिता प्राप्ताः वा तेषाम् उपयोग करोति न वा एतत् केंद्रित निरीक्षणं किं भवति। किस प्रकार का निरीक्षण है? समग्रता अधिगम है, विषय वस्तु आधारित अधिगम है, दक्षता आधारित अधिगम है या फिर सहभागी अधिगम है। So right answer option number C हो जाएगा कि शिक्षार्थी न यानी कौशलानि याश्च अवधारणा शिक्षिता तेषाम उपयोग करोति न वा, मतलब शिक्षार्थी के द्वारा जो कौशल तथा जो अवधारणाओं से शिक्षित हुआ वह उनका उपयोग कर रहा है अर्थात या अथवा नहीं, इसमें केंद्रित निरीक्षण दक्षता आधारित अधिगम होगा। सो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एको बालः कथयति, एक बालक कहता है मम वेट ना करणीया अहम लेट भवितुं शक्नोमि कस्यम दुहारणम। उपाभाषाया है, कूट परिवर्तनम है, बहुभाषिकता कूट मिश्रणम है। तो क्या यूज कर रहा है वो देखते हैं कि एक बालक अर्थात एक बालक कहता है मेरा वेट मत करना, मतलब इंग्लिश भी बोल रहा है और हिंदी भी बोल रहा है, मैं लेट हो जाऊंगा। ये कूट मिश्रण का उदाहरण है, मतलब दोनों भाषाओं को वो मिलाकर बोल रहा है। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, शिक्षण संबंधितम अनंतरम सॉरी अंतरम न्यूनीकर्तुम अध्यापिका उपचारात्मक अध्यापनं करोति सा इमानि अंतराणि केन प्रकारेण अवगच्छन्ति। ऑप्शन ए सूक्ष्म अध्यापनेन, ऑप्शन बी समग्रता आधारित परीक्षणेन, ऑप्शन सी प्रतियोगी परीक्षणेन, ऑप्शन डी निदानात्मक परीक्षणेन। मतलब शिक्षण संबंधितम अंतरम न्यूनीकर्तुम, कुछ नया करना, न्यून करना, छोटा करना, अध्यापिका उपचारात्मक अध्यापनम करोति, अध्यापिका जो उपचारात्मक अध्ययन करवाती हैं, चा इमानी अंतराणि केन प्रकारेण अवगच्छन्ति, ये किसके माध्यम से होता है। ऑप्शन ए सूक्ष्म अध्यापनेन के, और ऑप्शन बी समग्र आधारित परीक्षणेन के, ऑप्शन सी प्रतियोगी परीक्षणेन के, मतलब प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर, या फिर निदानात्मक परीक्षण। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा कि अर्थात शिक्षण संबंधित अंतर को कम करने के लिए अध्यापिका उपचारात्मक अध्यापन करती है, वह इस अंतर को निदानात्मक परीक्षण के द्वारा जानती है। Right answer option number D. Next है, अध्यापिका छात्रान् पञ्च पंचानाम समूहे विभाजति, मतलब अध्यापिका जो है छात्रों को पांच समूहों में विभाजित करती है। तेभ्य पठनाय एकम आवेदनम यच्छति, और उनको पढ़ने के लिए एक आवेदन देती है। छात्राः तत्तम पठन्ति, समूहे चर्चयन्ति च टिप्पणी लिखन्ति तथा च संक्षिप्तं सारांशमपि लिखन्ति। मतलब पठंती समूह समूह में पढ़वाती है, चर्चा करवाती है, टिप्पणियां लिखवाती है तथा चे संक्षिप्तम सारांशमपि लिखन्ति और संक्षिप्त में उसका सारांश भी लिखती है। सा छात्रेषु कीदृका कौशल विकासे वर्तते प्रवर्तते। तो ये किस प्रकार का कौशल विकास होगा? ऑप्शन ए अंतर्वैयक्तिकम संप्रेषणम कौशलम है, अकादमिक भाषा है, विचार विमर्श क्षमता है या समूह चर्चा है। So right answer option number B हो जाएगा कि अकादमिक भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट एक अध्यापक निश्चय कृतवान् यत् स पंचम कक्षायाः छात्रेन छात्रान् तेभ्यः पुस्तकेभ्यः एक लघुकथा श्रावयिष्यसि। लघुकथा श्रावणकाले पठनकालस्य कतमो गतिविधि कर्तुं शक्यते। देखते हैं ऑप्शन। प्रश्न नंबर छब्बीस है, एकाध्यापिका पंचम कक्षाया कथित कतिपयानि चयनितान् स्तरीयान् व्याकरणावधारणा पाठयति, सा कक्षायां कस्य उपागमस्य प्रयोगं करोति। मतलब एक अध्यापिका जो है पांचवी कक्षा में चयनित स्तर पर व्याकरण की अवधारणा का पाठ पढ़ाती है, तो उसकी कक्षा में कौन सा उपागम का वो प्रयोग करेगी? कौशल आधारित उपागम से कौशल के आधार पर उपागम, रचनानुवाद उपागम से संरचनात्मक उपागम से कार्य आधारित उपागम से। सो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, एक अध्यापक निश्चयं कृतवान्, एक अध्यापक निश्चय करता है यत् स पंचम कक्षाया पे पंच कक्षा में पांचवी कक्षा में छात्रान् तेभ्य पुस्तकेभ्य एका लघु कथा श्रावणिष्यति, मतलब उनको एक पाठ्य पुस्तक की लघु कथा सुनाएंगे। लघु कथा श्रावण काले पठन कालस्य कतमो गतिविधि कर्तुम शक्यते, तो उसमें कौन सी गतिविधि उपयुक्त होगी? ऑप्शन है शिक्षार्थिना कथायां चित्राणाम आधारेण कथायां घटनानाम अनुमानं कुर्वन्ति, मतलब शिक्षार्थियों को कथा के चित्र आधार पर उसकी घटनाओं के आधार पर दिखाना चाहिए। शिक्षार्थिन युग्म रूपेण कार्य कुर्वन्ति, शिक्षार्थियों को जोड़े में कार्य करवाकर परस्पर पाठांतरण श्रवंती, उनको पाठ सुनाना चाहिए। अध्यापक के कथायां पृष्ठभूमि चर्चयति, अध्यापक की कथा की पृष्ठभूमि पर चर्चा करनी चाहिए। ऑप्शन डी अध्यापके सर्वप्रथम कथायाम आगतानां नूतनानां कठिनानां च शब्दानां विषय चर्चयति, मतलब अध्यापक को सर्वप्रथम कथा के अंतर्गत नूतन मतलब नए, कठिन मतलब कठिन च शब्दों को विषय पर चर्चा करनी चाहिए। सो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा कि शिक्षार्थी युग्म रूपेण कार्य कुर्वन्ति, जोड़े में समूह में बच्चों से कार्य करवाना चाहिए। So option B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, श्रेया नूतनानां शब्दानां श्रुतलेखे, श्रेया जो है नूतन शब्दों को श्रुतलेख में लेती है। पर्याप्त अंक नाम प्राप्नोति और पर्याप्त अंक प्राप्त करती है। सा एषाम् अर्थम् अपि जानाति परं भाषणे लेखने च एतान् शब्दान् प्रयोगे अनर्हा यतो हि एते शब्दाः तस्या। ऑप्शन है ग्राह्य शब्द संग्रह सन्ति, मतलब ये शब्द संग्रह है। उत्पादक शब्द संग्रह अस्ति, उत्पादकों का शब्द संग्रह। ऑप्शन सी विषय वस्तु शब्द संग्रह सन्ति या फिर उच्च वृत्ति उक्त शब्द संग्रह सन्ति। सो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए के श्रेय नूतन शब्दों के श्रुतलेख में पर्याप्त अंकों को प्राप्त करती है। वह इनके अर्थ भी जानती है, परंतु भाषण लेखन में अनर्ह यानी अयोग्य है, क्योंकि ये शब्द उसके ग्राह्य शब्द संग्रह संति मतलब है। ऑप्शन अगला क्वेश्चन है, निम्नांकितेषु कतमं कौशलं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इत्यनुसार आधार चरणाय महत्वपूर्णमस्ति। निम्नलिखित में से कौन सा कौशल राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार आधार चरणाय महत्वपूर्ण अस्ति, महत्वपूर्ण है? आधार पठनस्य लेखनस्य चा कौशलम, आधार का पठन मतलब पठन का आधार जो है लेखना और लेखन कौशल से संबंधित है। आधार साक्षरता संख्यात्मकम चा कौशलम, आधार साक्षरता संख्यात्मक चा कौशलम, आधार गणितीय कौशलम या फिर आधार वाचनम कौशलम। सो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार आधार साक्षरता संख्यात्मकम चा कौशलम आधार चरणम के लिए महत्वपूर्ण है। So option B right answer हो जाएगा। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, छात्राणां लक्ष्यानुकूलम अभ्यासे पाठ्यक्रमे वा यदा भवान् परिवर्तनं करोति तत् किं कथ्यते। छात्रों के लक्ष्यानुकूल मतलब लक्ष्यों के अनुकूल अभ्यास करवाना पाठ्यक्रम वा यदा भवान तो पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए, परिवर्तनम करोति तत् किं कथ्यते, किस तरह का परिवर्तन है, अभिग्रहणम है, अनुकूलनम है, मूल्यांकनम है या समीक्षा है। So right answer option B हो जाएगा कि अनुकूलनम है, मतलब छात्र के लक्ष्य के अनुकूल अभ्यास तथा पाठ्यक्रम में जब आप परिवर्तन करते हैं तो वह अनुकूलन ऐसा कहा जाता है। सो ये थी हमारी थर्टी क्वेश्चंस की क्लास। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड को मिस ना करें। Thanks for watching my video and see you again with the next video. Thank you so much once again.